हिमालय की नदियां या अपवाह तंत्र, एंटीसीडेंट रिवर, हमें एक सीख देती है। वह सीख क्या है? वह सीख ये है कि आप अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते चलें। जो आपके लक्ष्य की दिशा है उस दिशा में आप आगे बढ़ते जाइए, इस नदी की तरह। आगे कई ऐसे मौके आएंगे, कई ऐसे कारण होंगे, चाहे वो पारिवारिक कारण हो, वित्तीय कारण हो, स्वास्थ्य कारण, कई ऐसे कारण आएंगे जो आपके सामने बाधा के तौर पर खड़े हो जाएंगे। जैसे इन नदियों के सामने ये बाधा के तौर पर स्थलाकृति खड़ी हुई, लेकिन आप दृढ़ संकल्प से अपना मार्ग पकड़े रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं, और जो भी बाधा आए उसे चीरते हुए अपने मार्ग की तरफ आगे बढ़ते जाएंगे। ये नदी हमें यही सिखाती है कि जो आपका मार्ग है, जो अब आपको आपके लक्ष्य तक पहुंचाता है, अगर इस मार्ग में कोई परेशानी आती है तो उस परेशानी को चीर दो, अर्थात उससे भटको मत, अपना मार्ग बदलो मत, भटकाव की स्थिति उत्पन्न मत होने दो, मार्ग में फोकस बनाए रखो। जो बाधा आई है उस बाधा को पार करके अपने लक्ष्य तक पहुंचो। ये हमें सीख मिलता है हिमालय की नदियों के इस उदाहरण से। तो अगर पीएससी की तैयारी कर रहे हैं और लक्ष्य तक पहुंचना है तो मार्ग कभी बदलना नहीं, कोई भी बाधा आ जाए भटकना नहीं, और जब तक लक्ष्य मिले नहीं रुकना नहीं। ध्यान रखना, हारा वही जो कभी लड़ा नहीं। जिसने लड़ा है वो या तो जीता है या तो सीखा है।